Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि बादाम खाने के क्या फ़ायदे हैं, बादाम हमें किस तरह से खाना चाहिए, कब खाना चाहिए और सही प्रयोग क्या है ताकि हमारे शरीर को बादाम खाने का पूरा का पूरा फ़ायदा मिल सके। बहुत से लोगों को ये कन्फ्यूज़न रहता है, सूखे बादाम खाएं कि पानी में भीगे बादाम खाएं, बादाम की क्वांटिटी हम कब रखें, सुबह खाली पेट खाएं या रात को सोते समय खाएं। सारे कन्फ्यूज़न दूर करूंगी दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बादाम आलमंड एक सुपर फूड की श्रेणी में आता है और इसे हम कहते हैं नट्स का बादशाह। ऐसा ड्राई फ्रूट है दोस्तों जो कि आप लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि इसे लाए और ये ख़राब हो जाता, लंबे समय तक यह ख़राब नहीं होता है, तो आप आसानी से इसे ख़रीद सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। तीन से चार बादाम तो हमें ज़रूर खाना चाहिए। कई बीमारियों से हम बच सकते हैं यदि रेगुलर डाइट में हम बादाम का सेवन करते हैं, और ख़ासकर ठंड के मौसम में तो हमें ज़रूर खाना चाहिए। दोस्तों, हम थोड़े से बीमार होते हैं, हमारा हड्डियों में दर्द होता है, सर्दी खांसी कुछ भी, उतना पैसा तो हमें दवाइयों में लग जाता है, क्यों ना हम हेल्दी फूड लें ताकि हम अपने शरीर को स्वस्थ रख सकें। तो दवाई खाने से तो अच्छा है दोस्तों कि हम बादाम खरीदें। तीन से चार बादाम हमें ज़रूर खाना चाहिए, खासकर विंटर सीज़न में। और पानी में भीगे हुए बादाम कैसे खाना है, क्यों खाना है, ये सारी चीज़ें भी बताऊंगी दोस्तों आगे वीडियो में। बादाम हमारे दिल, दिमाग, हमारे आँखों, हमारी हड्डियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। बादाम खाने से हमारे आँखों की रोशनी तेज होती है, हमारी हड्डियां मजबूत होती हैं। बादाम में भरपूर मात्रा में विटामिन ई होता है और ये जो विटामिन ई होता है दोस्तों, ये हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। हेल्थ के साथ ही साथ हमारे सौंदर्य के लिए भी बादाम का सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद है। यदि आप पानी में भीगे हुए बादाम लेते हैं दोस्तों तो आपके चेहरे पर बहुत अच्छी चमक आएगी, स्किन में बहुत अच्छा ग्लो आएगा, बालों का झड़ना बंद होगा, सफ़ेद बालों की समस्या दूर होगी, बालों की लंबाई भी बढ़ेगी। पानी में भीगे हुए बादाम खाना ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि दोस्तों जब आप सूखे बादाम खाते हैं ना, सूखा बादाम जल्दी डाइजेस्ट नहीं होता है हमें, पहला कारण। दूसरा, जब पानी में हम बादाम को भिगाते हैं तो बादाम की जो गर्म तासीर होती है वह पानी में भीगने के कारण ठंडी हो जाती है। आप चाहें तो बादाम को तीन से चार बादाम को रात भर पानी में भिगा दें या कम से कम एक दो घंटे ज़रूर भिगाएं। मैंने भी बादाम को तीन चार घंटे पहले भिगा दिया था, आप देख रहे हैं। सिर्फ मैं बादाम को हल्का सा मैं दबा रही हूँ और इसका छिलका उतरता जा रहा है। तो तीन से चार बादाम का सेवन एक नॉर्मल व्यक्ति के लिए है।
जो लोग जिम जाते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, वे पाँच से छः बादाम भी ठंड के मौसम में ले सकते हैं। गर्मी के मौसम में आपको केवल तीन बादाम ही खाना है। पानी में भीगे हुए बादाम खाने से दोस्तों, जो बादाम का छिलका हम उतार लेते हैं, ये भी एक क्वेश्चन है दोस्तों कि छिलका उतार कर खाएँ कि नहीं। जी हाँ, बादाम का छिलका उतार कर ज़रूर खाएँ दोस्तों, क्योंकि बादाम के छिलके में टेनिन नामक एक तत्व होता है, पदार्थ होता है, जो इसको ठीक तरह से हमारे शरीर में एब्जॉर्ब नहीं होने देता है और हमारे शरीर को इसका उतना फ़ायदा नहीं मिलता है। इसलिए भीगे हुए बादाम का आप छिलका उतार कर ही खाएँ। और बादाम का छिलका उतार कर खाने से दोस्तों हमारी मेमोरी शार्प होती है, हमारी याददाश्त बढ़ती है, आंखों की रोशनी तेज होती है। जो हार्ट पेशेंट हैं उन्हें भी बादाम का सेवन ज़रूर करना चाहिए, जिन्हें बीपी है उन्हें भी ज़रूर खाना चाहिए। तीन से चार बादाम ज़रूर खाएं। जो लोग वजन कम करना चाहते हैं उन्हें भी बादाम बादाम का सेवन ज़रूर करना चाहिए दोस्तों। भरपूर मात्रा में इसमें फाइबर होता है और बादाम खाने से हमारा पेट लंबे समय तक भरा रहता है। तो जो वजन कम करना चाहते हैं सुबह के समय खाएं चार बादाम पानी में भीगे हुए, छिलके उतरे हुए, तो वे खाएंगे तो फाइबर के कारण उन्हें भूख नहीं लगेगी, पेट भरा भरा सा रहेगा और वज़न को कम होने में आसानी होगी। इसके अलावा जो लोग जिम जाते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, वे एक्सरसाइज करने के कुछ मिनट पहले खाएं, कुछ देर पहले खाएं, ताकि जब एक्सरसाइज करने के लिए उन्हें एनर्जी की ज़रूरत होती है तो उनके शरीर को भरपूर एनर्जी मिल सके। तो एक्सरसाइज के पहले खाएं। जिन लोगों को नींद नहीं आती है, इंसोमेनिया की परेशानी है, अनिद्रा की परेशानी है, बार-बार नींद खुलती है, वे रात के समय पानी में भीगे हुए बादाम या फिर दूध में पके हुए बादाम खाएं। एक गिलास दूध में चार बादाम डालकर उबालकर उसे पीकर यदि सोते हैं तो उन्हें नींद अच्छी गहरी आती है। तो नींद लाना है तो फिर रात के समय खाएं, बहुत रात को नहीं, सोने से आधा घंटा पहले खाएं, आपको नींद बहुत अच्छी आएगी। बादाम में कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस होता है और ये जो मैग्नीशियम होता है इससे हमें नींद आने में आसानी होती है। इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है दोस्तों बादाम का सेवन। और साथ ही साथ बादाम में ओमेगा थ्री होता है, omega omega six fatty acid होता है, जो कि हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है। आप कुछ दिन बादाम का सेवन करेंगे ना, आपको लगेगा अरे वाह हमारे बाल कितने अच्छे हो गए, बाल हेल्दी, मतलब आपके जो बाल हैं उनकी क्वालिटी अच्छी हो जाएगी। कई बार बाल हमारे रूखे सूखे बेजान से हो जाते हैं, बालों का घनापन आएगा बालों में, बालों में चमक आएगी, बालों की लंबाई बढ़ेगी और उसी तरह से आपके स्किन में बहुत अच्छा ग्लो आएगा दोस्तों। हड्डियों के से परेशान है, दर्द से परेशान है, जोड़ों के दर्द से, तो भी आप बादाम का सेवन जरूर करें। दूध के साथ यदि बादाम का सेवन करते हैं तो सोने पे सुहागा के जैसे है दोस्तों। खासकर जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं वे बादाम लें। पहले हमारे जो बुजुर्ग थे वो नानी दादी लोग से यही सीखते थे हम कि वे लोग हमेशा पानी में भीगे हुए बादाम शुरू से खाते आए हैं। इसीलिए तो पुराने समय के जो लोग थे वे जल्दी बीमार नहीं होते थे, उनके दांत जल्दी ख़राब नहीं होते थे, उनकी हड्डियाँ जल्दी ख़राब नहीं होती थी। आजकल तो जॉइंट पेन, जोड़ों का दर्द कम उम्र में ही देखा जा रहा है। ज़रूरी नहीं है कि बुज़ुर्ग व्यक्ति को ही जॉइंट पेन होता है, यंग जनरेशन में भी जोड़ों के दर्द की शिकायत देखी जा रही है। तो खाने पीने का ध्यान रखें, दूध के साथ बादाम लेने से हड्डियों में और अच्छी मजबूती आती है, हमारी पाचन शक्ति को बढ़ाता है, हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, कब्ज़ को दूर करता है और वेट लॉस, नींद की समस्या को दूर करता है। बहुत से इसके फ़ायदे हैं दोस्तों। तो सूखा बादाम ना खाएं, पानी में भीगा बादाम खाएं। सूखे बादाम को आ, मतलब हज़म करने में भी हमारे पाचन तंत्र को बहुत मेहनत करना पड़ती है, इसलिए भीगे हुए बादाम ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। सुबह लें, विटामिन ई से भरपूर होता है दोस्तों, और इसीलिए तो इसे नट्स का बादशाह कहा जाता है दोस्तों, इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। तो अपनी डाइट में इसे ज़रूर शामिल करें और साथ ही जो डायबिटिक पेशेंट है उन्हें भी ज़रूर खाना चाहिए इस, इसे। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, फाइबर होता है इसमें, हाई प्रोटीन होता है, कॉपर, जिंक, विटामिन ई होता है। तो बहुत सारे इसमें विटामिन और मिनरल होते हैं, परंतु बहुत ज़्यादा बादाम का सेवन भी नहीं करना चाहिए। पाँच से ज़्यादा बादाम हमें नहीं खाना चाहिए, नहीं तो कई बार हमारा पेट दुखने लग जाता है और इनडाइजेशन सा हो जाता है, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। किसी भी चीज़ की अति अच्छी नहीं होती है, तो बस चार बादाम खाएं, पानी में भीगे छिलके उतार कर खाएं। इसीलिए तो बादाम जो है दोस्तों, इसे ड्राई फ्रूट्स का राजा कहा जाता है, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और ठंड के मौसम में आप इसे चार पाँच भी खा सकते हैं, ज़्यादा फ़ायदेमंद है। सर्दी, खांसी, बदन दर्द से छुटकारा मिलेगा आपको और साथ ही साथ आपकी आंखों की रोशनी तेज होती है। चश्मा लगा है तो चश्मा भी उतर जाएगा। किसी वरदान से कम नहीं है दोस्तों बादाम का सेवन हमारे शरीर के लिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दूध के साथ बादाम का सेवन आपकी हड्डियों को और भी ज़्यादा मजबूत बनाएगा।